अशास्त्र विहितम घोरम तप्यन्ते ये तपो जनाः दंभ अहंकार संयुक्ता कामराग बलान्विताः। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है भगवद गीता के सत्रहवें अध्याय का पांचवा श्लोक है जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, अशास्त्र विहितम घोरम, अर्थात शास्त्रों के विपरीत घोर, तप्यन्ते ये तपो जनाः, अर्थात तप करते हैं ये तपस्वी जन, दंभ अहंकार संयुक्ता, अर्थात दंभ और अहंकार से युक्त, कामराग बलान्विता, अर्थात कामना और राग के बल से प्रेरित। तो श्री कृष्ण यहाँ कहते हैं कि शास्त्रों के विपरीत दंभ और अहंकार से युक्त होकर के घोर तप करने वाले तपस्वी जन कामना और राग के बल से प्रेरित होते हैं। तो आज के समय पे यदि आपको ये कहा जाए कि तपस्या और यज्ञ करना है तो तपस्या और यज्ञ के विषय में लोग प्रायः इन कार्यों को कल्याणकारी ही मान लेते हैं, किंतु ये प्रत्येक स्थिति में सत्य नहीं है। वास्तव में हो क्या गया है कि आज के समय पर तपस्या और यज्ञ जो है वह ऐसे मान लिए गए हैं कि ये अच्छे कार्य ही हैं और आलस्य को जो है बुरा माना जाता है, किंतु वास्तव में ऐसा होता नहीं है। ये शब्दों का उपयोग है, इस कारण से ऐसा हो गया और लोग ये भूल गए हैं वास्तव में कि सभी प्रकार के कार्य जो होते हैं वह सभी वास्तव में तपस्या और यज्ञ हैं। इस विषय में लोग अब अज्ञानी हो चुके हैं, लोग इस बात को समझ नहीं पाते हैं कि इस संसार में जो भी कार्य हम कर रहे हैं वह सभी कार्य वास्तव में इस यज्ञ में एक अनुदान है, तो वो भी एक प्रकार से तपस्या ही है, किंतु इस बात को समझ नहीं पाते लोग और सोचते हैं कि यज्ञ और तपस्या केवल जब अच्छा कार्य करना होता है ना, जब हम किसी समस्या का समाधान चाहते हैं तब हम यज्ञ और तपस्या करते हैं, केवल ऐसे सोचने लगे। तो ये एक अनुचित अवधारणा है। वास्तव में ये जो विचार है ये इतना प्रबल हो चुका है कि लोग इस बात को समझ ही नहीं पाते हैं कि जीवन में हम जो भी कुछ कर रहे हैं वो सभी वास्तव में तपस्या है। तो इस जीवन में कुछ भी पाने के लिए हमें घोर परिश्रम करना ही होता है, हमें कुछ ना कुछ तो करना ही होगा कुछ पाने के लिए। तो इस प्रकार से व्यक्ति को सभी कार्य जब करता है वह, तो वह एक तपस्या ही होती है, क्योंकि जब भी व्यक्ति कुछ कार्य करता है तो कुछ ना कुछ पाने के लिए ही करता है। तो कुछ ना कुछ पाने के लिए जब कोई भी कार्य कर रहा है व्यक्ति तो वास्तव में तपस्या और यज्ञ ही वो कर रहा है। इस बात को समझना बहुत अनिवार्य है हमारे लिए। लोग इस बात को नहीं समझते। लोग ये सोचते हैं कि बस जब हम पूजा करते हैं, जब हम हवन करते हैं, बस तब हम वास्तव में जो है तपस्या या यज्ञ कर रहे हैं। ऐसा नहीं है। हर कार्य वास्तव में यहाँ पे तपस्या और यज्ञ है। तो अपनी इच्छा वस्तु, अपनी इच्छा की वस्तु को चुराने के लिए जब कोई चोर चोरी भी करता है तो वह वास्तव में कुछ तो श्रम करता है चोरी करने के लिए, तो वो भी वास्तव में तपस्या और यज्ञ है। ये हमको समझना है यहाँ पे। तो अच्छे और बुरे कार्य दोनों ही वास्तव में तपस्या और यज्ञ है। ऐसा नहीं कि तपस्या और यज्ञ केवल अच्छे कार्य हैं, बुरे कार्य भी तपस्या और यज्ञ हो सकते हैं। इस बात को समझिए। तो अब इस बात को यदि आप समझ लेंगे तब आप देख सकते हैं कि श्री कृष्ण यहाँ प्रेरक शक्ति के विषय में कह रहे हैं कि वह क्या प्रेरक शक्ति है जिसके द्वारा लोग घोर परिश्रम करते हैं। इस संसार में सभी लोग बहुत परिश्रम कर रहे हैं, बहुत से लोग जो बहुत परिश्रम कर रहे हैं, किंतु क्या वह जो परिश्रम है वह उचित प्रेरणा से बल प्राप्त कर रहा है या नहीं प्राप्त कर रहा है, इस बात को हमें समझना है। जब कोई व्यक्ति दूसरों को प्रभावित करने के लिए स्वार्थी इच्छा के साथ घोर परिश्रम करता है तो ऐसा व्यक्ति दम्भ से प्रेरित होकर अपने अहंकार की संतुष्टि के लिए कर्म कर रहा होता है। और आप देखिए कि अधिकांश लोग ऐसे ही कार्य करते हैं। बड़ा घर बना लूं, क्यों बनाऊं? ताकि दूसरों को प्रभावित कर सकूं कि देखो मैं कितने बड़े घर में रहता हूं, खूब सारी संपत्ति इकट्ठा कर लूं, उसके लिए खूब परिश्रम कर रहे हैं। क्यों करूं? ताकि दूसरों को प्रेरित कर सकूं कि देखो मेरे पास इतनी सारी संपत्ति है, तुम नीचे हो, तुम नीच हो मुझसे, तुम्हारे पास नहीं संपत्ति, मेरे पास में बड़ी गाड़ी चला रहा हूं मैं, देखो मैं इतने बड़े बड़े कार्य करता हूँ। तो ये सभी जो कर्म हैं, बहुत सारा परिश्रम करते हैं लोग इसको करने के लिए, किंतु ये जो कर्म होता है ये दम्भ और अहंकार से प्रेरित है, अपने अहंकार को संतुष्ट करने के लिए प्रेरित है। तो इस प्रकार का जो कर्म है वह कामना और राग के बल से प्रेरित होता है, न कि कल्याण एवं अच्छाई के बल से प्रेरित। और इस प्रकार किया गया कोई भी यज्ञ वास्तव में शास्त्रों के विरुद्ध है और इसलिए इसे उचित नहीं माना जाना चाहिए। किंतु आप देखिए आज के समय पे लोग ऐसे ही करते हैं। अधिक अधिक लोग जो कि मोटिवेटिंग स्पीकर्स होते हैं वो यही बोलते हैं कि खूब परिश्रम करो और फिर ये प्राप्त करो, वो प्राप्त करो, ये प्राप्त करो, वो प्राप्त करो, ऐसे बोलेंगे। प्रेरणा के विषय में कोई बात नहीं करेगा, हर कोई यही बोलेगा कि बस धन कमाने के ऐसे तरीके और मान सम्मान प्राप्त करने के ये तरीके, ऐसे बोलेंगे। तो ये ही तो है जो कि यहाँ पे श्री कृष्ण बोल रहे हैं कि ये उचित नहीं है, ये शास्त्र के अनुकूल नहीं है इस प्रकार से कार्य करना। तो ये संदेश जो कि हमें यहाँ पे समझना है, किंतु लोग इस बात को समझते नहीं है, अधिकांश लोग उसी में पड़े रहते हैं फिर भी। तो आपको यदि ठीक प्रकार से यज्ञ करना है तो उस ठीक प्रकार से यज्ञ करने में परिश्रम से अधिक महत्वपूर्ण है कि प्रेरणा क्या है आपकी उसको करने की, तो इस बात को समझिए। तो ये संदेश यहाँ पे था श्री कृष्ण का। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।